Jawan के बाद शाहरुख खान की आने वाली फिल्म डंकी भी jawan की तरह ही इस साल की सबसे बहुप्रतीक्षित रिलीज में से एक है। एटली द्वारा निर्देशित एस आर के और नयनतारा स्टारर jawan की फिल्म के आधिकारिक ट्रेलर, गाने और प्रचार सामग्री को दुनिया भर में महत्वपूर्ण प्यार और ध्यान और सकारात्मक प्रतिक्रिया मिल रही है। वहीं राजकुमार हिरानी द्वारा निर्देशित कॉमेडी ड्रामा फिल्म डंकी का आधिकारिक टीजर कथित तौर पर जल्द ही आने वाला है। बॉलीवुड हंगामा की एक रिपोर्ट के अनुसार राजकुमार हिरानी द्वारा निर्देशित शाहरुख खान और तापसी पन्नू स्टारर डंकी इस साल दिवाली सीजन के दौरान रिलीज की जाएगी। साल की सबसे बहुप्रतीक्षित फिल्म राजकुमार हिरानी निर्देशित शाहरुख खान अभिनीत डंकी का टीजर दिवाली सीजन में आ सकता है। राजू सर दिवाली पर डंकी का टीजर रिलीज करने की योजना बना रहे हैं और जल्द से जल्द इस पर काम शुरू करने की योजना बना रहे हैं, सूत्र ने पोर्टल को बताया। यह भी माना जा रहा है कि टीजर मनीष शर्मा द्वारा निर्देशित सलमान खान और कैटरीना कैफ स्टारर टाइगर तीन से जुड़ा हो सकता है, क्योंकि यह फिल्म भी दिवाली के आसपास रिलीज होने वाली है। हालांकि अभी तक इसकी कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। राजकुमार हिरानी द्वारा निर्देशित शाहरुख खान अभिनीत डंकी में तापसी पन्नू और बोमन ईरानी भी महत्वपूर्ण भूमिकाओं में हैं और विक्की कौशल भी महत्वपूर्ण भूमिका में हैं। अप्रैल के दौरान फिल्म के निर्माताओं ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर एस आर के और हिरानी के एक प्रफुल्लित करने वाले वीडियो के माध्यम से फिल्म की रिलीज की तारीख की घोषणा की, जहां पठान अभिनेता फिल्म निर्माता द्वारा बनाई गई फिल्मों की सराहना करते हुए दिखाई देते हैं, जिसके बाद निर्देशक उन्हें ऑफर देते हैं। The film film का कथानक गधे की उड़ान पद्धति का उपयोग करके अवैध आप्रवासन की अवधारणा पर केंद्रित है और यह सामने आने के बाद से ही ध्यान आकर्षित कर रहा है। कनिका ढिल्लों द्वारा लिखित बहुप्रतीक्षित फिल्म डंकी क्रिसमस के दौरान बाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस को नाटकीय रिलीज के लिए पूरी तरह तैयार।